This could be good for me.
Hello guys, welcome back to my channel biharigirl Radha Rajvanshi. और आज का वीडियो मैं फर्स्ट टाइम लाने वाली हूँ, मतलब जो मैं cutting करती हूँ, ड्रेस बनाती हूँ, उसका ट्यूटोरियल बहुत इजी स्टेप है जो आप लोग को यूज़फुल हो सकता है, आप लोग सीख सकते हो। सो, इसलिए मैं आज onepiece dress बनाने वाली हूँ, वो आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ because मैं न्यू ईयर के लिए बना रही थी, तो सोची क्यों ना आप लोग के साथ शेयर भी कर दूँ। सो, इसलिए, और मेरा फैब्रिक है पॉली क्रेप जिससे मैं बना रही हूँ। सो, देर नहीं कर रहे हैं, वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। और अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, वरना आप मेरे वीडियो से नोटिफाई नहीं हो पाएंगे। इसलिए और सब्सक्राइब इसलिए करना ज़रूरी है ताकि मैं ऐसे ऐसे वीडियो लाऊंगी और आप नहीं देख पाओगे, इसलिए सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे मेरा वीडियो आपके होम स्क्रीन पर पहुंच जाएगा। सो लेट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है मेरा फैब्रिक जिससे मैं वन पीस बनाने वाली हूँ और ये प्योर पॉली क्रेप है। और आपको जो भी लेना हो फैब्रिक वो आप ले सकते हो, बट मैं मुझे पॉली क्रेप में एक बार ट्राई करना था, सो इसलिए मैं ये ली हूँ। और इसका डिज़ाइन आप लोग देख सकते हो, ये लाइनिंग वाली डिज़ाइन है और मुझे काफ़ी खूबसूरत लगी थी। सो मैं सोची इसे न्यू ईयर में मैं पहनूंगी ज़रूर। सो, मैं इसका अभी cutting बता रही हूँ, फिर cutting करने के बाद stitching भी शेयर करूँगी। सो, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और बहुत ज़्यादा इजी स्टेप होगा जो आप आसानी से कर सकते हो। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो, मैं ये जो फैब्रिक ली हूँ वो दो मीटर है। अगर आप कॉटन लेते हो तो आ, आपको ज़्यादा लेना पड़ेगा क्योंकि कॉटन धोने के बाद चढ़ जाता है। और मैंने यहाँ पॉली क्रेप लिया है, सो दो मीटर में आसानी से बन जाएगा। और हम इसे फोल्ड कर लेंगे, डबल फोल्ड, फिर अच्छे से फोल्ड कर लेंगे एकदम बराबर से कि कपड़ा इधर उधर ना हो। और यहाँ स्पेस कम है इसलिए मैं इसे ऐसे करके दिखा रही हूँ, आगे फोल्ड करके। सो डबल फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम अपना कोई भी समीज रख लेंगे, जितना लेंथ आपको चाहिए हो जिस समीज का, इससे आसानी होगी कट करने में। सो मैं ये अपना समीज़ ली हूँ और मुझे इतना ही लेंथ चाहिए, सो उतना मैं कट कर लूँगी। और समीज़ से हम दो इंच ज़्यादा लेंगे क्योंकि हमें स्टिच करने के लिए भी कपड़ा चाहिए होगा इसलिए। और फिर हम उसे कट कर लेंगे। सॉरी, मेरा यहाँ बाल आ गया है because मैं खुद अकेले ही शूट कर रही थी, सो मुझे दिखा नहीं।
फिर ये कट कर लेने के बाद अब आ रही है बाजू कट करने की। और मैं यहाँ बाजू बाजू का कपड़ा थोड़ा ज़्यादा लूँगी because मुझे चून वाली बाजू चाहिए, मुझे ज़्यादा टाइट स्लीव नहीं चाहिए, इसलिए मैं यहाँ देखिए कपड़ा ज़्यादा ली हूँ। अपने स्लीव से दो तीन इंच ज़्यादा कपड़ा लेंगे, जितना आपको फिट आता है उससे ज़्यादा। फिर यहाँ बाजू का कट कर लेंगे। सो यहाँ मेरा दोनों बाजू हो चुका है। फिर अब बारी है नेक cutting. सो मैं यहाँ ज़्यादा डीप नेक नहीं कर रही हूँ, वोट नेक कट करूँगी because मुझे हाई नेक बनाना है। और फिर वैसे ही समीज रख के करेंगे जिससे आप आसानी से कट कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और बाजू भी हम अच्छे से कट कर लेंगे। और नेक भी वोट नेक एक इंच निकाल लेंगे।
सो, हमारी cutting हो चुकी है और अब बारी है stitching की। तो हम stitching स्टार्ट करेंगे। जैसे ये रहा हमारा ऊपर का, तो हम नीचे से स्टार्ट करेंगे। ये जो हमने नीचे जो ये किया है इससे।
हम करीब एक इंच फोल्ड करेंगे, उसे डबल करके, मतलब आधा इंच फिर आधा इंच ऐसे फोल्ड कर लेंगे। सो डबल फोल्ड हो जाएगा और इसे फिर स्टिच कर लेंगे। फिर दूसरे तरफ भी हम इसे स्टिच कर लेंगे।
फिर हमारा यहाँ स्टिच कंप्लीट हो चुका है। मैंने दोनों साइड कर लिया।
सो, मैं नीचे दोनों तरफ मैं सिल चुकी हूँ, अच्छे से स्टिच कर दी। अब मैं ये करूँगी, जो मैंने थोड़ा सा कट करा है उससे मैं अच्छे से यहाँ स्टिच कर दूँगी। फिर अब हम अपने बाजू को बनाएंगे और इसमें अभी मुझे ये स्टिच करना था बट ये नहीं करेंगे क्योंकि मुझे कुछ डिज़ाइन करना है इस पर जो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। सो देखिए, सो मैंने इतना कपड़ा ले लिया है, बचे हुए कपड़े में से इतना कट कर लिया है और इसे अभी मैं बीच से कट करूँगी। ये डबल है, एक दूसरे वाले बाजू पे आएगा और एक इस बाजू में आएगा। सो पहले मैं इसको कट सो मैंने दो कट कर लिया है, एक दूसरे वाले बाजू पे आएगा और एक इस बाजू पे आएगा। तो चलिए दिखाती हूँ कि मैं इसे कैसे सिलूँगी। मैंने दोनों को ऐसे स्टिच कर लिया है और अब इसे मैं बाजू के जो यहाँ पे आते हैं कलाई के पास, यहाँ पे मैं चुन दे के इसे सिलाई करूँगी। सो मैं दिखाती हूँ कि सो मैंने अपने दोनों बाजू पे ऐसे डिज़ाइन कर दिया है जो हल्के से रफल डिज़ाइन लग रहे हैं और ये बहुत इजी है क्योंकि रफल डिज़ाइन बनाने के लिए दूसरे तरह का cutting करना पड़ता है, बट मैंने ये इजी वे में आप लोग के साथ शेयर किया है। सो मेरे दोनों बाजू पे हो गए, देखिए। और अब हम इस बाजू को अपने सूट में अटैच करेंगे। सो मैं दिखाती हूँ। बाजू अटैच करने से पहले सबसे पहले हम अपने शोल्डर को अटैच कर लेंगे, ये जो होते हैं आपके।
फिर बाजू स्टार्टिंग से सिंपल ही अटैच करेंगे, बट जो भाग आपके शोल्डर के पास आएगा वहाँ हम तीन चून दे के करेंगे। एक एक इंच पे तीन चून देंगे।
बाजू मैंने अटैच कर दिया, देखिए। और अब बारी है नेक की। सो मैं नेक के लिए और मैंने कपड़ा बचा के रखा है, देखिए। सो मैं इसे ऐसे करके स्टिच करूँगी। सो देखिए मैं करके दिखाती हूँ। तो देखिए मैं स्टिच कर ली हूँ और अब इसे सीधा कर लेंगे। इसके लिए बहुत आसान है, ऐसे करके और इसे सीधा कर लेंगे। देखिए ये सीधा हो गया। और अब मैं दिखाती हूँ इसको मैं कैसे डिज़ाइन करके इसको नेक पे बनाऊंगी। और ये थोड़ा हाई नेक टाइप रहेगा, जिसे ऐसे आएगा आपका डिज़ाइन, वो मैं करके दिखाऊंगी तो समझ में आएगा। सो देखिए, सो मैंने देखिए हाई नेक के लिए मैंने ये स्टिच कर लिया। और अब जितने भी ये बचे हुए हैं आपके बाजू पे वो सब स्टिच कर लेंगे। ये सब कुछ जो है खुला हुआ वो सब स्टिच कर लेंगे। हमारा फुल सिला चुका है, ये मैंने फुल स्टिच कर दिया है। ऐसे समझ में नहीं आएगा, मैं आप लोग को पहन के दिखाती हूँ। सो वेट करिए, मैं आप लोग के आप लोग को पहन के फुल लुक मैं दिखा रही हूँ।
सो, ये रहा मेरा final look one piece dress का। सो, कैसा लगा बताइएगा।